विदेश मंत्राले ने पासपोर्ट के रंग को औरेंज करने और आखरी पन्ने पर दर्च पूरी जानकारी को हटाने के फैसले को वापस ले लिया है। विदेश मंत्री शुश्मा स्वराज की अध्यक्षता में हुई बैठक में इस बात का फैसला लिया गया। सरकार के इस नए फैसले के बाद पासपोर्ट पर पीछे के पेच पर जानकारी छापे जाने की परंपरा जारी रहेगी। मतलब साफ है कि पासपोर्ट का स्तमाल अब एड्रेस प्रूफ के तौर पर किया जा सकता है। दरसल कुछ दिन पहले सरकार ने ECR स्टेटस वाले लोगों को नारंगी रंग का पासपोर्ट जारी करने का फैसला किया था। इसके साथ ही सिंगल पैरेंट्स की केस में भी रहत देते हुए सरकार ने पासपोर्ट के लिए बच्चे के माता या पिता का नाम बताने वाली अनवारिता को खत्म कर दिया है। दोनों सुझाप विदेश मंत्राले और महिला एवंबाल विकास मंत्राले की तीन सदस्यों वाली विशेश समिती की शिफारिश पर लिए गए थे। सरकार के इस पैसले का विपक्ष ने काफी विरोध भी किया था।